Arrange the following numbers in ascending order. तो हमें इन तीन नंबर्स को असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो ध्यान दीजिएगा, ये स्क्वायर रूट ऑफ थ्री है, क्यूब रूट ऑफ फाइव है यह, और यह जो है फोर्थ रूट ऑफ एट है। तो यहाँ पर जो प्रिंसिपल है, मतलब जो प्रिंसिपल आप यूज़ करोगे इसको अरेंज करने के लिए असेंडिंग ऑर्डर में, वह कुछ इस तरीके से है। ए टू दी पावर कुछ दिया रहेगा वन अपान टू, और मान लो कोई दूसरा नंबर है यहाँ पर b to the power one upon three, c to the power one upon four. यदि ऐसे नंबर्स रहते हैं तो सबसे पहले आपको पावर्स को सेम करना होता है। यदि इनके पावर्स सेम हो जाएं तो आसानी से हम कंपेरिजन कर सकते हैं बेस का। तो हम बेस का कंपेरिजन करके इसको अरेंज कर सकते हैं। यदि पावर्स सेम है तो, तो हमें इनके पहले पावर्स को सेम करना होगा। तो सबसे पहले इनको हम लिख लेते हैं पावर के फॉर्म में, मतलब हम यहाँ पर यदि इसको लिखेंगे तो मिलेगा three to the power one upon two, और यहाँ मिलेगा five to the power one upon three, और यहाँ है eight to the power one upon four. सबके पावर्स को इक्वल करने के लिए हमें जो डिनोमिनेटर है उनका एलसीएम लेना होगा, मतलब कि टू थ्री फोर, इनका एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, टू वन जा टू, थ्री टू टू जा फोर, वन थ्री वन, और थ्री से जाएगा थ्री वन वन वन। देखिए यहाँ पर टू टू जा फोर एंड फोर जा ट्वेल्व, इसका एलसीएम आएगा ट्वेल्व, मतलब कि डिनोमिनेटर को ट्वेल्व करेंगे। वो करने के लिए देखिए हम क्या करेंगे, three to the power one में और टू में मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्स से, तो मिल जाएगा सिक्स इंटू वन, मतलब one into six upon two into six, ऐसा करेंगे। और यहाँ भी करेंगे क्या, यहाँ पर फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब कि one into four upon three into four. हम बस चाह रहे हैं यहाँ पर ना कि डिनोमिनेटर इक्वल हो जाए, सबका डिनोमिनेटर इक्वल हो जाए पावर्स के, तो हम वही करना चाहते हैं। Eight to the power one into यहाँ पे करना पड़ेगा three upon four into three. तो अब देखिए यहाँ पर हो क्या गया, यहाँ पर आ गया है three to the power six upon ये आ गया ट्वेल्व, और ये हो गया five to the power four upon twelve, और ये हो गया eight to the power three upon twelve. सभी के डिनोमिनेटर इक्वल हो गए हैं, तो हम इन सभी नंबर्स को ऐसे भी लिख सकते हैं, three to the power six whole upon whole to the power one upon twelve. ये जो यहाँ पर सिक्स है उसको हम अंदर डाल दिए हैं ब्रैकेट के अंदर, और ऐसा लिख सकते हैं। फिर five to the power four whole to the power one upon twelve, ठीक वैसे यहाँ भी eight to the power three whole to the power one upon twelve. ऐसा क्यों किए हम, आप सोच रहे होंगे। तो ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि यहाँ पर सबका पावर सेम हो गया है, मतलब कि one upon twelve, one upon twelve, one upon twelve. जब ऐसा हुआ तो हम केवल इसके बेस को कंपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक्सपेंड कर लीजिए, क्या मिलेगा, थ्री टू the power six की जो वैल्यू होगी सेवन ट्वेंटी नाइन, मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स टाइम्स थ्री को सेवन ट्वेंटी नाइन मिलेगा, whole to the power one upon twelve है। यहाँ भी five to the power four करेंगे तो मिलेगा six twenty five, whole to the power हो गया वन अपॉन ट्वेल्व। यहाँ पर एट को यदि थ्री टाइम्स करेंगे तो मिलेगा five hundred twelve whole to the power one upon twelve. देखिए अब यहाँ पर बेस का कंपैरिजन आसानी से कर सकते हैं हम, क्योंकि पावर्स सेम है। यदि पावर सेम रहेगा तभी और तभी कंपैरिजन अलाउड है, नहीं तो गलत हो जाएगा। तो अब यहाँ पर देखिए कौन सबसे छोटा है, यह सबसे छोटा है, तो हमें लिखना है असेंडिंग ऑर्डर में। तो सबसे पहले हम इसको लिखेंगे, तो 512 whole to the power one upon twelve is less than six hundred twenty five whole to the power one upon twelve is less than seven twenty nine whole to the power one upon twelve. और इनका जो अरेंजमेंट है, इनका जो रियल अरेंजमेंट होगा वो यहाँ से आप देख सकते हैं। आ, मतलब कि हम लिखना यदि चाहें तो ये हो जाएगा, यहाँ ये जो था नंबर वह रूट एट था, फोर्थ रूट ऑफ एट, और यह इससे बड़ा होगा, ये किसका था, फाइव टू दी पावर मतलब कि क्यूब रूट ऑफ फाइव, और ये नंबर जो था वो थ्री का क्यूब स्क्वायर रूट था। तो आप देख रहे हैं कि सबसे छोटा नंबर ये था, उससे बड़ा ये है, उससे बड़ा ये है। तो this is your answer, this is the ascending order of these three numbers. Thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं। Thank you again.